हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लिमिट के नए कोर्स में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम लिमिट्स में सीखेंगे L-Hospital रूल से क्वेश्चन करना। L-Hospital रूल तभी लगाया जा सकता है जब ज़ीरो अपॉन ज़ीरो, डिनोमिनेटर में भी ज़ीरो और डिनोमिनेटर में भी ज़ीरो, जब फ्रैक्शन, जब हमारे ये वाले क्वेश्चन आए ज़ीरो अपॉन ज़ीरो और infinity upon infinity, okay, fraction वाले क्वेश्चन में, ठीक है। ज़ीरो अपॉन ज़ीरो या इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी आए तो L-Hospital रूल लगाते हैं। L-Hospital रूल में क्या करना होता है, डिफ्रेंसिएशन, ऊपर और नीचे दोनों जगह डिफ्रेंसिएशन करना होता है। चलो फिर चले क्वेश्चंस पे। Limit x tending to two x cube minus four x raise to two minus four. अगर मैं यहाँ पर लगाता हूँ L-Hospital रूल से पहले सब्सटीट्यूशन, टू टू जा फोर, फोर टू जा eight, eight minus eight is equal to zero, two two जा four, four minus four is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पर अब मुझे एक्स के टर्म में ऊपर और नीचे दोनों में L-Hospital रूल मतलब डिफ्रेंसिएशन करना होगा। तो थ्री साइन स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन मैंने पहले भी डिफ्रेंसिएशन सिखा रखा है, शायद आपको सिखाया है ना, नहीं सिखाया तो मेरी वीडियोस में जाके आप देख सकते हैं, अगर मतलब आपको नहीं आता हो तो। Three sine, sine square minus eight, तो उसका डिफ्रेंसिएशन थ्री जो है आगे आ जाएगा, sine three minus one two हो जाएगा, तो three x square upon two x, मतलब एक्स अपॉन टू एक्स कैसे आया, एक्स स्क्वायर दे रखा है तो टू आगे आ जाएगा, टू माइनस वन वन होता है, ठीक है, ये हो गया। अब फिर से हमें जब तक लगाते रहना है जब तक ज़ीरो अपॉन ज़ीरो हट ना जाए। अब मैं ज़ीरो अपॉन ज़ीरो हटा देता हूँ, पहले एक्स और एक्स कट सकते हैं तो काट लो। डिफ्रेंसिएशन ऑफ एट ज़ीरो होता है, कोई भी कॉन्स्टेंट टर्म का डिफ्रेंसिएशन जो होता है वो ज़ीरो होता है, तो एट का डिफ्रेंसिएशन क्या हुआ ज़ीरो, एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या हुआ ज़ीरो, ठीक है। तो टू, तो टू एक्स नीचे बच गया, तो eight upon three upon two और ऊपर टू लगाऊंगा तो आंसर क्या आ जाएगा थ्री। तो चलो पहला क्वेश्चन तो आपको समझ, limit x tending to three x raise to three minus x raise to two minus eighteen upon x minus three. अगर मैं थ्री लगाता हूँ, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा एटीन, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। गलती हो सकती है, मैं कभी कभी गलत बोल दूँ तो आप सजेशन से बता सकते हैं मैंने कब गलत बोला है, तब मैं नोट करूँगा कि अपनी कनेक्शन हमेशा सही रखूँ, कैलकुलेशन भी, ठीक है। थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा twenty seven, twenty seven minus three three जा nine minus eighteen, eighteen minus eighteen और माइनस नाइन कितना हुआ है, माइनस ट्वेंटी सेवन। तो twenty seven minus twenty seven zero, three minus three zero, तो इसमें L-HOspital रूल ही लगेगा। Differentiation x, x raise to three का क्या होगा, फिर से वही होगा, three sine square minus differentiation of x square, square का क्या होगा, टू एक्स, ठीक है। और एटीन का डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो, एक्स का, और नीचे में एक्स का डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो, साइन का डिफरेंस वो एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन और थ्री का डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो, ये हो गया, ज़ीरो आ गई। तो अब लिमिट लगाने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं होगी। तो अब क्या करना है, थ्री एक्स यहाँ पर थ्री थ्री या नाइन, नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन, ठीक है, minus six, twenty seven minus six कितना हुआ, ट्वेंटी वन। यहाँ पर मैंने कर भी रखा है। चलो तीसरे क्वेश्चन में चलते हैं। ओके, तीसरे क्वेश्चन पे चले, चलो ये हो गया limit x tending to zero tan inverse x upon x. अगर आपको डिफरेंशिएशन ऑफ इनवर्स का नहीं आता, मैं ये भी आपको सिखाऊँगा। ये एक तरह से मैं इन सबके अगर चाहो तो वो भी मैं बताऊंगा। पहले डेरिवेशन से पहले आपको क्या करना है, क्या से करना है, tan inverse x, tan inverse x का फॉर्मूला होता है one upon one plus x square, और डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स का एक्स। अगर वन ऊपर आ जाए तो अब लगा दो, ठीक है, वन ऊपर आ जाए तो लगा दो, one plus one plus zero तो वन ही होता है, तो इसका आंसर हो गया वन। अब चलते आगे, limit x tending to zero e raise to sine x minus one upon x. Differentiation of e raise to sine x को वैसे ही लिखेंगे, e raise to sine x. अगर आपको डिफ्रेंसिएशन ऑफ ई एक्स भी नहीं आता हो तो वो भी समझाऊंगा मैं बाद में आपको, ठीक है। तो e raise to sine x वैसे, वैसे ही लिखेंगे, e raise to sine x. अब साइन और फिर जो फंक्शन होगा ई रेस टू एक्स का तो वही होगा, बस उसके अगर अलावा डिफ्रेंसिएशन, इसमें चेन रूल लग रहा है। साइन एक्स होगा तो साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है कॉस एक्स, ये भी आपको मेमोराइज करना पड़ेगा। माइनस वन का डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो और एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन, ये हो गया। तो ऊपर कुछ आ ही गया है, तो अब क्या करना है आपको, e raise to zero into one minus, तो इसका भी आंसर वन होगा। ई रेस टू ज़ीरो किसी भी a raise to zero, five raise to zero के सबके में ज़ीरो में वन आता है, तो one into one minus zero upon one is equal to zero. चलो आगे चलते हैं।
ठीक है, चले आगे। Limit x tending to one x minus one upon two x square minus seven x plus five. तो यहाँ पर भी सब्सटीट्यूट करके देखो, वन माइनस वन ज़ीरो होता है, ठीक है, टू माइनस आंसर में ज़ीरो जाएगा तो सब्सटीट्यूशन करो, एक्स मतलब L-Hospital रूल लगाओ, एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन, वन का differentiation zero, two x square, ठीक है, कांस्टेंट टर्म होती है, टू टू जा फोर और साइन टू माइनस वन वन ही होता है, four x minus seven x का डिफ्रेंसिएशन कांस्टेंट टर्म नहीं है तो minus seven plus zero, one आ गया है, सब्सटीट्यूट करो, ठीक है, चले सब्सटीट्यूशन में, वन अपॉन सेवन एक्स का सेवन माइनस सेवन, तो ग्रेटर सेवन ग्रेटर है, साइन ऊपर लगेगा minus one upon three, okay. चलो आगे चलें, चलो इतना समझ आ गया होगा तो आगे चलते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन देखो, limit x tending to zero, ठीक है, ब्रैकेट वन प्लस एक्स, फिर one plus x bracket raise to five minus one upon one plus x raise to three minus one, ठीक है। इसमें भी क्या करेंगे, वन रेस टू जीरो लगाएँगे तो one raise to five one ही होता है, one minus one zero, one raise to three भी वन होता है, वन माइनस वन ज़ीरो। तो अब इसका करेंगे डिफ्रेंसिएशन, ठीक है, जो आपका ऊपर पावर दे रखी हुई वो इधर ले आएँगे फाइव, पावर के वन माइनस कर देंगे तो five bracket one plus x raise to four, ठीक है, और फिर उसके जो अंदर है विदाउट पावर से जी वन का डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो, ठीक है, वन का डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो और x का डिफ्रेंसिएशन वन होता है। मैंने यहाँ पर x ही लिख दिया है, उसे सही कर लेना आप लोग, यहाँ वन होगा और फिर वन का डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो, ठीक है। यहाँ पर मैंने गलती से x लिख दिया है, ये याद रखो, गलती मैं कर सकता हूँ, इसलिए मैं अब प्लस वन आना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पर वन लिख देना और वन इंटू कोई भी करोगे तो वही आ जाएगा, फाइव अपॉन थ्री आ ही गया है, वन ज़ीरो और ज़ीरो ही लगाएँगे यहाँ पर तो फाइव अपॉन थ्री आंसर आ जाएगा। ये तो इजी क्वेश्चन था, बस क्वेश्चन तो इजी था, बस सब मतलब दिख रिप्रेजेंटेशन भी अच्छी होनी चाहिए तभी आपको मार्क्स मिलते हैं, स्टेप वाइज के नंबर मिलते हैं। चले आगे क्वेश्चन करने, चलो चलते हैं, सेवन्थ करते हैं। Limit x tending to pi by two, फिर pi by two, two x minus pi by two. अगर मैं इसका डिफरेंस पाई बाई टू क्या होता है नाइन्टी, पाई क्या होता है वन एट्टी, पाई ऐसे ट्वेंटी टू, बस हम थीटा के टर्म्स में भी करते हैं, ये वाली भी चीज़ें मैं सिखाऊँगा आपको।
ठीक है? Two x minus pi, two x minus pi तो ठीक है, तो टू से टू कटा तो बचा pi, pi minus pi zero, और ये भी। तो अब इसका डिफ्रेंसिएशन करो, ठीक है, डिफ्रेंसिएशन करेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फॉर्म ही आ गई, तो टू एक्स का डिफ्रेंसिएशन टू माइनस पाई का ज़ीरो, कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स, तो यहाँ पर यही हो गया, तो माइनस टू आंसर आ जाएगा, क्योंकि माइनस नाइन्टी, नाइन्टी का वन, तो माइनस टू। आगे चलते हैं, limit x tending to a sine x minus sine A upon x minus a, तो साइन एक्स की जगह साइन ही लगाएँगे, sine A minus sine A is equal to zero, और A minus A is equal to zero, ठीक है, ये हो गया। तो इसका अब डिफरेंशिएशन करते हैं, चले डिफरेंशिएशन करने। साइन एक्स के टर्म में करेंगे तो साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, कॉस एक्स माइनस ज़ीरो ए, तो आंसर आ जाएगा कॉस ए। चले आगे, चलो आगे और चलते हैं। Limit x tending to a, ठीक है, limit x tending to a is equal to a raise to x minus b raise to x upon e raise to x minus one. तो आपका मैं इसको भी समझाऊँगा, ए रेस टू एक्स मतलब कोई भी कांस्टेंट टर्म एक्स रे सेवन रेस टू एक्स, तो इसका डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, seven raise to x log e x, power नहीं लिखते, तो यही करा है, एक्स के टर्म में करा है, तो यहाँ पर दोनों का डिफ्रेंसिएशन होगा a raise to x into log a minus b raise to x log b, e raise to x का वही रहेगा और माइनस वन का तो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम लगाएँगे ज़ीरो, तो a raise to zero one ही हुआ, बी रेस टू तो log a minus log b हो जाएगा। तो अगर आपको लॉग के भी चीज़ें सीखनी है तो मैं वो भी बताऊंगा आपको, log a minus log b is equal to log e a divide by b. चलो आगे चले, limit alpha is equal to pi by four, sine alpha minus cos alpha, ठीक है, अपॉन ये पाई बाई फोर कितना हुआ forty five, sine forty five one by under root two, one by under root two, one by under root two minus one by under root two zero ही होता है, और वन, ठीक है। अब मैं यहाँ पर अल्फ़ा के टर्म्स में डिफ्रेंसिएशन करूँगा, तो साइन का क्या होता है कॉस अल्फ़ा, और कॉस का कॉस अल्फ़ा का क्या होता है माइनस, ठीक है, minus sine, minus minus plus, plus sine alpha, ठीक है, प्लस साइन अल्फ़ा हो जाएगा, प्लस साइन अल्फ़ा हो जाएगा। तो अब लगा देना है।
काटेंगे तो टू अंडर रूट टू हो जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, और L-हॉस्पिटल रूल के टिपिकल क्वेश्चन मैं आपको समझाऊंगा, और इसमें से आपको कुछ ना समझ आए तो मुझे कमेंट कीजिए। अगर आपको लगे कुछ प्रॉब्लम है मेरे समझाने में तो सजेशन कीजिए, मैं उससे और इलेबोरेट करके समझाऊंगा। Thank you and have a nice day.